दोस्तों windows 11 आने वाला है काफी टाइम के बाद और आप में से शायद बहुत से लोग इस बात को जानते होंगे, लेकिन जब बात आती है कि आपका पुराना वाला सिस्टम अपग्रेड होगा या फिर नहीं होगा, तो यहाँ पे आपको चेक करना होता है कि आखिर windows 11 की सिस्टम रिक्वायरमेंट क्या-क्या है। और जब आप ये चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा एक नया वर्ड हो सकता है जो आपके लिए हो, वो है यहाँ पे TPM, और वो भी यहाँ पे वर्जन 2.0 होना चाहिए। हालांकि आपका पीसी या फिर लैपटॉप अपग्रेडेबल है या फिर नहीं है windows 11 के लिए, ये आप यहाँ पे बहुत आसानी से चेक कर सकते हैं पीसी हेल्थ चेक ऐप के थ्रू। TPM शायद आपके लिए नया हो, लेकिन TPM को आए हुए 10 साल से भी ऊपर हो गए हैं। कुछ भी अगर डिजिटली सिक्योर करने की बात आती है तो वहां पे नाम आता है एन्क्रिप्शन का। यहाँ पे मैं घर वाले पुराने ताले को काउंट नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं डिजिटली किसी भी चीज को सिक्योर करने की, चाहे वो पासवर्ड हो या फिर वो हो आपका डेटा। और एन्क्रिप्शन क्या होता है आप में से बहुत से लोग जानते होंगे, और यह बहुत ही सीधा साधा सा एग्जाम्पल मैं आपके लिए बता देता हूं। और आप में से अगर बहुत लोग जानते होंगे तो आप ये नहीं सोचे कि यार छोड़ो यार क्या बता रहा है, क्यों देखना है इस वीडियो को। आप इत्मीनान से बैठे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी व्यूअर्स हैं जिनको कि नहीं पता है कि एन्क्रिप्शन आखिर होता क्या है। जैसे कि मुझे कोई डेटा अपने पीसी के अंदर रखना है, वो भी सिक्योरली रखना है, और वो डेटा है मेरा India, I N D I A, 5 letter का एक वर्ड है। और ये मेरा जो एल्गोरिदम है इसको एनक्रिप्ट करने का, वो ये है कि जब भी मैं आई एन डी आई ए को सेव करता हूं, उसके पहले मैं क्या करता हूं यहाँ पे कि जो भी प्लेस वैल्यू लेटर्स की होती है, जैसे कि आई की प्लेस वैल्यू 9 है, एन की प्लेस वैल्यू डी की place value A B C D 4 है, आई की वैल्यू 9 है और ए की वैल्यू 1 है। तो मैंने यहाँ पे इंडिया को चेंज कर दिया 914491 में, और तब मैंने इसे यहाँ पे सेव कर दिया। अगर आप में से कोई या फिर कोई भी थर्ड पर्सन ये चाहेगा कि मैंने यहाँ पे क्या सेव किया है वो ये देख ले, और उसे ये नहीं पता है कि मेरा यहाँ पे एल्गोरिदम क्या था, मींस कि मेरा यहाँ पे तरीका क्या था सेव करने का, तो वो 914491 का क्या कर सकता है, वो क्या सोचेगा, ये पिन कोड है, फोन नंबर है या फिर ये क्या है। तो जब भी पीसी के अंदर डेटा को सेव करने की बात आती है तो यहाँ पे वो डेटा एनक्रिप्ट होके पीसी के अंदर सेव होता है, चाहे वो डेटा हो या फिर वो पासवर्ड हो या फिर वो आपका बायोमेट्रिक्स हो। और जितना आसान मैंने आपको बताया है उतना आसान तो बिल्कुल भी ये नहीं होता है। और जैसे ही आपने डेटा सेव कर लिया एनक्रिप्ट करके, यानी कि आपके, आपके पीसी ने डेटा को एनक्रिप्ट किया और फिर उसे सेव किया, और जब आप चाहते हैं कि आपका डेटा फेच होके आपके सामने आ जाए, मींस कि जब आप चाहेंगे कि इंडिया आपके सामने लिखा हुआ आ जाए, ना कि वहां पे लिखा हुआ है 914491, तो यहां पे आपका पीसी या फिर लैपटॉप पहले वेरीफाई करेगा आपको। और ये वेरीफाई करने का तरीका होता है कि आपने जो पासवर्ड एंटर किया है या फिर आपका जो यहाँ पे फेस लॉक था या फिर यहाँ पे जो भी बायोमेट्रिक्स आपने एंटर किया है वो यहाँ पे वेरीफाई हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। जैसे ही आपका पासवर्ड, आपके, आपका बायोमेट्रिक्स या फिर आपका फेस लॉक यहाँ पे वेरीफाई हो गया, तो आपका पीसी या फिर आपका डिवाइस ये समझ जाता है कि हाँ ये पर्सन ऑथेंटिक है, यानी कि यही ओनर है इस डेटा का। तो फिर वो उस डेटा को, यानी कि यहाँ पे जो 914491 वाला था, उसे यहाँ पे ये डिक्रिप्ट करता है और फिर आपके सामने लिखा हुआ आता है I N D I A. ये तो हो गई एक बात। पीसी या फिर लैपटॉप के अंदर बिटलॉकर हो गया, विंडोज का हेलो हो गया, फेस लॉक हो गया, या फिर बायोमेट्रिक से लॉगिन करना हो गया, या फिर डेटा को सिक्योर करना हो गया, तो इन सब के लिए यहाँ पे एक नाम आता है trusted platform module और इसका ही शॉर्ट फॉर्म है tpm। ये आपके मदरबोर्ड के अंदर एक डेडिकेटेड प्रोसेसर है या फिर आप कह सकते हैं एक डेडिकेटेड चिप है जो कि सीपीयू के अंदर नहीं होता है। सीपीयू से ये बिल्कुल अलग होता है और ये आपको हार्डवेयर बेस्ड सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। अब आप में से बहुत से लोग बहुत जानकार होंगे तो आप ये बोलेंगे कि यहाँ पे बस हार्डवेयर वाला tpm नहीं होता, यहाँ पे फर्मवेयर वाला भी होता है और भी दो तीन तरह के होते हैं। तो मैं इतना डीप इसके अंदर नहीं जा रहा, आप जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है। तो मैं आपको ये बता रहा था कि tpm चिप जो है वो आपके मेन प्रोसेसर के अंदर ना होके एक अलग से चिप होता है, एक अलग से प्रोसेसर होता है जो कि सिक्योरिटी वाला काम देखता है, यानी कि जो भी एन्क्रिप्शन वाला काम है वो tpm चिप संभालता है। अब अगर आपने पिछले कुछ सालों के अंदर अपना एक लैपटॉप या फिर पीसी खरीदा है बना बनाया, पूरा का पूरा चांस है कि आपको tpm चिप हार्डवेयर वाला मिल जाएगा। लेकिन अगर आपने पीसी खुद से असेंबल किया है या फिर आपने असेंबल करवाया है तो हो सकता है कि उसमें आपको tpm चिप हार्डवेयर वाला ना मिले। लेकिन अभी कुछ सालों से जो भी हार्डवेयर आ रहे हैं उसके अंदर आपको फर्मवेयर वाला tpm देखने को मिल जाता है। अब ये फर्मवेयर वाला tpm क्या होता है? एक तो आपने देखा कि एक डेडिकेटेड चिप है जो कि ये सारा काम देखता है, लेकिन यहाँ पे फर्मवेयर हार्डवेयर बेस्ड ना हो गया, एक सॉफ्टवेयर बेस्ड tpm है। यानी कि मदरबोर्ड के अंदर tpm कहीं पे स्टोर रहता है, tpm फर्मवेयर कहीं पे स्टोर रहता है, और जब इसके काम करने की बारी आती है तो ये ताकत लेता है, यानी कि ये पावर कंज्यूम करता है सीपीयू का। और सीपीयू के अंदर एक सिक्योर सी छोटी सी जगह रहती है, trusted execution environment, मतलब ये बहुत ही सिक्योर सा एक लॉकर रूम आप कह सकते हैं सीपीयू का। तो यहाँ पे ये सारा काम करता है firmware tpm, यानी कि इसके अंदर आपको एक डेडिकेटेड चिप नहीं है, ये सारा काम जो है सीपीयू से ही लेता है, लेकिन एक ट्रस्टेड एनवायरनमेंट के अंदर। अब अगर मैं यूजर के पर्सपेक्टिव या फिर क्लाइंट के पर्सपेक्टिव से बोलूं तो ज्यादा सिक्योर हार्डवेयर वाला tpm होता है, और अगर मैं माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से बोलूं तो उसे घंटा घंटा फर्क नहीं पड़ता है कि आपके पास firmware tpm है या फिर harware tpm है। अब अगला पॉइंट ये आता है कि आपके पीसी या फिर लैपटॉप के अंदर tpm है या फिर नहीं है। एक तो तरीका मैंने आपको ये बताया कि आप कंपैटिबिलिटी को चेक कर सकते हैं एक ऐप को डाउनलोड करके, लेकिन मैं यहाँ पे कंपैटिबिलिटी को नहीं बता रहा, मैं ये बता रहा हूँ कि आपके सिस्टम के अंदर tpm है या फिर नहीं है, वो आप कैसे चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको कॉम्बिनेशन की डालना होगा विंडोज प्लस आर का, और इसके बाद आपको यहाँ पे रन का एक डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। इसके अंदर आपको टाइप करना है T P M dot M S C, आपके सामने खुल जाएगा जो आप अभी देख रहे हैं। अगर आपके पीसी के अंदर tpm चिप होगा तो यहाँ पे दिख जाएगा, नहीं होगा तो आप समझ रहे हैं। बहुत ही साधारण से एग्जांपल्स के साथ मैंने आपको बताया tpm के बारे में, और अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिली या फिर आपको इस वीडियो से समझ में आया तो आप क्या कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और इस चैनल को Subscribe कर सकते हैं। मिलते हैं फिर से किसी नेक्स्ट video में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।